हेलो स्टूडेंट्स, यस बेटा, आज हम करेंगे हमारा चैप्टर नंबर सिक्स। क्या नेम है? फ्रिक्शन। फ्रिक्शन क्या होती है? फ्रिक्शन होती है बेटा जिसमें हमें जो नंबर्स दिए होते हैं वो डिवाइड में दिए हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल ये दिए हुए हैं, ठीक है, ये देखिए वन बाय में फोर दिया हुआ है, तो ये क्या आपकी फ्रिक्शन है, जिसमें वन है वो क्या हमारा न्यूमिनेटर है एंड फोर क्या है डिनोमिनेटर है। यस दी, ये देखिए आपको कुछ पार्ट्स हैं, आपको इनको कंप्लीट करना है। कंप्लीट द गिवन टेबल, ठीक है, यहाँ पे फ्रिक्शन दी हुई है वन बाय फाइव, तो आपको रिटर्न करना है फ्रिक्शन का नेम। फ्रिक्शन का नेम क्या आएगा? ये आएगा बेटा वन बाय फाइव है, तो इसको लिखेंगे वन, नीचे क्या है फाइव, तो इसको लिखेंगे फिफ्थ, ये क्या है वन फिफ्थ इसका नेम है, ठीक है। उसके बाद न्यूमिनेटर, न्यूमिनेटर होता है जो ऊपर होता है, ठीक है। न्यूमिनेटर क्या है हमारा वन, एंड डिनोमिनेटर क्या होता है जो नीचे वाला हिस्सा होता है वो क्या है हमारा फाइव। ये हो गया। सेम नेक्स्ट पार्ट देखिए, इसमें क्या है, हम इसमें फ्रिक्शन का नेम दिया हुआ है, आपको फ्रिक्शन रिटर्न करनी है, न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर डिवाइड करना है। फ्रिक्शन का नेम क्या है, two by two by two third है, मतलब टू बाय क्या है थ्री, ठीक है, जिसमें न्यूमिनेटर क्या आएगा, ऊपर वाला क्या है टू एंड डिनोमिनेटर कितना है थ्री। सेम इसमें आपको ना तो फ्रिक्शन दी हुई है ना ही फ्रिक्शन का नेम दिया हुआ है, आपको न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर दिया हुआ है। न्यूमिनेटर कितना है सेवन एंड डिनोमिनेटर कितना है टेन। अब न्यूमिनेटर कहाँ होता है ऊपर, तो उसको ऊपर रिटर्न कर दीजिए। डिनोमिनेटर कहाँ होता है नीचे, तो उसको नीचे राइट कर दिया टेन। अब नेम क्या आएगा, ऊपर सेवन है नीचे टेन, तो इसके लिखेंगे सेवन बाय टेन, टेंथ, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए इसमें क्या है, एट बाय नाइन है, तो इसको कैसे, इसका नेम क्या होगा, इसका नेम होगा एट नाइन्थ, एट नाइन्थ होगा। और उसके बाद न्यूमिनेटर कितना आएगा, न्यूमिनेटर आएगा एट एंड डिनोमिनेटर कितना है नाइन, ठीक है। सेम वन फोर्थ नेम है, तो फ्रिक्शन क्या आएगी वन बाय फोर, न्यूमिनेटर कितना आएगा वन एंड डिनोमिनेटर कितना आएगा फोर, ठीक है। अब नीचे देखिए इसमें क्या है, कलर द फॉलोइंग पार्ट्स, आपको इनको कलर करना है। आपको फ्रिक्शन दी हुई है वन बाय में three of nine, one by में थ्री ऑफ नाइन का मतलब होता है वन बाय थ्री की मल्टीप्लाई कर दीजिए आप नाइन से, कट कीजिए तो क्या आएगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो आंसर आ जाएगा हमारा थ्री। तो इसमें कितने पार्ट्स को कलर करना है हमें, थ्री पार्ट्स को कलर करना है, तो कोई भी थ्री पार्ट्स कलर कर दीजिए। मान लीजिए मैंने ये वाले थ्री पार्ट्स क्या कर दिए, इसके कलर कर दिए, तो बाकी नहीं करेंगे, सिर्फ यही थ्री कलर करेंगे। ओके, सेम इसमें क्या है, वन बाय में टू ऑफ अ बॉल, जो बॉल है उसके वन बाय में टू पार्ट को क्या करना है आपको कलर करना है। वन बाय में टू, टोटल पार्ट कितने हैं, one two three four, total four part है, तो वन बाय में टू, वन बाय में टू इसको कर दीजिए वन बाय में टू ऑफ फोर, ठीक है? टू वन ज़ा टू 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 ज़ा फोर तो आंसर कितना आ गया? टू। तो मतलब हमें इसके कितने पार्ट्स को कलर करना है? टू पार्ट्स को कलर करना है। या फिर आप इससे ये भी कह सकते हैं कि हमें इसके हाफ़ पार्ट्स को क्या करना है? कलर करना है। तो ये हमने क्या कर दिया? इसको कलर कर दिया। अब नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट है बेटा one third of a jug. One third one third कितना आता है? वन बाय में थ्री ऑफ़ ए जग। जग का टोटल वन थर्ड करना है। टोटल पार्ट्स कितने के वन टू थ्री पार्ट्स हैं। उसका वन थर्ड करना है मतलब वन बाय में थ्री की मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री से। कट करेंगे तो ये वन आ जाएगा मतलब उसके वन पार्ट को क्या करना है आपको कलर करना है। तो ये वाला पार्ट मैंने क्या कर दिया, उसका कलर कर दिया। ठीक है? सेम टू बाय में थ्री ऑफ़ फ्लैग। फ्लैग का टू बाय में थ्री पार्ट करना है। टोटल पार्ट्स कितने हैं? One two three three parts में डिवाइड है तो टू बाय में थ्री मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा? थ्री थ्री से थ्री कट तो आंसर कितना आ गया? टू। मतलब हम इस कितने पार्ट्स कलर करने हैं? टू पार्ट्स। तो ये पार्ट्स मैंने क्या कर दिए? कलर्स कर दिए। ठीक है? Same one two fifth of a flower. Two fifth मतलब टू बाय में फाइव ऑफ़ फ्लावर। फ्लावर के टोटल पेटल्स काउंट करेंगे हम। One two three four five five petals हैं तो फाइव फाइव से फाइव कैंसिल तो आंसर कितना आ गया? टू। तो हमें कितने पेटल्स को कलर करना है? टू पेटल्स को। तो इन टू को क्या कर दिया मैंने? कलर्स कर दिया। ओके सेम नेक्स्ट क्या है? वन बाय में सेवन ऑफ़ अ डजन। डजन जो होती है उसके अंदर टोटल कितनी आइटम्स होती हैं? एक डजन के अंदर ट्वेल्व आइटम्स होती हैं। तो मतलब सेवन बाय में ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करना हमें ट्वेल्व से ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल तो आंसर कितना आ जाएगा? सेवन। तो हमें इसके सेवन पार्ट्स को क्या करना है? कलर करना है। तो सेवन पार्ट्स देखिए, one two three four five six and seven तो ये सेवन पार्ट्स क्या कर देंगे हम? कलर कर देंगे। ओके अब नीचे वाला सम देखिए, सेकंड सम नंबर थ्री वाला। यस yes, इसमें क्या है? फिलिंग द ब्लैंक्स. फर्स्ट क्या है? What is one fourth of an hour. One fourth निकालना है एक आवर का। ठीक है, तो अब देखिए क्या कहा है उसने, one fourth of an hour. तो one hour is equal to होता है बेटा, one hour is equal to sixty minutes, sixty minutes होते हैं। तो आपको वन फोर निकालना है किसका? एक आवर का, वन आवर का। वन आवर कितने हैं? सिक्सटी मिनट्स। मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा? सिक्सटी मिनट्स। तो फोर को डिवाइड कर दीजिए सिर्फ, क्या आएगा? फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो क्या आ जाएगा? फिफ्टीन मिनट्स। ठीक है, तो इसमें क्या आ जाएगा? इसमें आ जाएगा कि one fourth of an hour is equal to fifteen minutes. Same क्या है? What is half of a month. Half of a month का मतलब है देखिए वन मंथ वन मंथ में कितने डेज़ होते हैं? Is equal to हम थर्टी डेज़ के हिसाब से लेकर चल रहे हैं इसमें, ठीक है? उसने क्या कहा? हाफ़ हाफ़ क्या होता है? वन बाय में टू ऑफ़ मंथ मतलब मल्टीप्लाई थर्टी डेज़ कट करेंगे तो क्या आ जाएगा? फिफ्टीन डेज़ तो इसका आएगा फिफ्टीन डेज़ ठीक है? ओके तो यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन डेज़ ठीक है? तो सेम जो पार्ट्स है इसमें भी ऐसे करेंगे, जैसे टू बाय में फोर्थ थ्री बाय में फोर्थ ऑफ़ लीटर्स को मिलीलीटर में निकालना है तो one litre is equal to thousand litre आएगा। ठीक है? जैसे मैं आपको निकाल कर बता रही हूँ, क्या है? थ्री बाय में फोर्थ ऑफ़ ए लीटर तो वन लीटर किसके इक्वल होता है? One litre is equal to thousand millilitre ठीक है? उसके बाद हमें क्या करना है उसका थ्री बाय में फोर्थ मतलब थ्री बाय में फोर ऑफ़ थाउज़ेंड का निकालना है। तो इसको कट कर दीजिए। फोर टू ज़ा एट उसके बाद कितना बच जाएगा? फाइव ज़ीरो कट करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? ज़ीरो मिली लीटर इसमें आएगा seven five zero millilitre. Same जो सम है, ये भी ऐसे करेंगे आप अपनी बुक के अंदर, ओके? Thank you.